क्या कर रही थी तुम?
कहा ना एक बार मैं यूट्यूब के वीडियो देख रही थी।
पति के रहते हुए घर में ये सब कांड चल रहा है। आने दे आज सुमित को, सब कुछ बताऊंगी।
दोस्तों आज हम जानेंगे कुकू की वेब सीरीज सजनी के स्टोरी के बारे में। ये वेब सीरीज एक धोखेबाज पत्नी के बारे में है कि कैसे एक बदचलन पत्नी अपने भोले वाले पति को गुमराह करके धोखा देती है और अपने यार के साथ गुलछर्रे उड़ाकर मजे करती है। तो चलिए जानते हैं सजनी वेब सीरीज के एपिसोड 1 की स्टोरी। इस वेब सीरीज के शुरू होते ही दिखाया जाता है कि सुमित लैपटॉप पर बैठकर काम कर रहा होता है और सुमित की मां सुमित के लिए खाना लेकर आती है और सुमित की बीवी बेड पर बैठकर मोबाइल पर अपने यार के साथ चैट कर रही होती है। ये देखकर सुमित की मां को बुरा लगता है तो वो सुमित से कहती है, तू कितनी देर से भूखा है, किसी को कुछ फर्क नहीं पड़ता, बस मोबाइल पर लगे रहती है ये लड़की दिन भर। सुबह से लेकर रात तक मैं काम करते रहती हूँ और ये लड़की मोबाइल पर लगी रहती है। कम से कम खुद का कमरा तो साफ कर लेना चाहिए, पर उससे ये तक नहीं होता। कमरे को कचरा खाना बनाकर रख दिया है ये लड़की ने। तो सुमित कहता है, रहने दे माँ, नीलू जब भी फ्री होगी तो खुद कमरा साफ कर लेगी। तो सुमित की माँ कहती है, तब तक क्या घर में कचरा ऐसे ही रहने दूं? मेरा घर है, कोई सरकारी दफ्तर नहीं। लगता है इसके माँ बाप ने यही सिखाया इसे कि घर को नरक बनाकर रखना। नीलू अपनी सास की तीखी बातें सुनकर गुस्से से घर से बाहर निकल जाती है। तो उसकी सास अपने बेटे सुमित से कहती है, देखा कैसे बिना बताए घर से चली गई, तूने रोका क्यों नहीं इसे? देख बेटा, बता रही हूँ, इस लड़की के चाल चलन कुछ ठीक नहीं है, ये दिन भर मोबाइल पर लगी रहती है, घंटों किसी से बात करती रहती है, इसका जरूर कहीं ना कहीं चक्कर चल रहा है, तूने इसे सर पर चढ़ा कर रखा है, जिस दिन हाथ से निकल जाएगी ना तब पता चलेगा तुझे। तो सुमित कहता है, माँ वो क्या ट्रेन या बस है क्या कि हाथ से निकल जाएगी? वो कोई छोटी बच्ची नहीं है, उसके पास उसका अपना दिमाग है और उसे जब मुझे छोड़कर जाना होगा ना तब बताकर चली जाएगी। तुम जाओ और अपने कमरे में आराम करो, मुझे काम करने दो। फिर अगले सीन में दिखाया जाता है नीलू अपने बॉयफ्रेंड के पास जाती है और अपने पति और अपने सास के चुगलियां करती है और फिर अपने बॉयफ्रेंड के साथ दिल खोलकर शारीरिक संबंध बनाकर अपने आप को संतुष्ट करके घर पे वापस आती है। तो उसका पति गुस्सा हो जाता है और पूछता है कि कहाँ गई थी तुम और तुम्हारा मोबाइल स्विच ऑफ क्यों था, मैं कब से तुम्हें कॉल कर रहा था। तो नीलू कहती है, हद है यार, जब देखो तब तुम ताने मारते रहते हो, बातें सुनाते रहते हो, घर आई नहीं कि शुरू हो गए, दिन में तुम्हारी माँ बातें सुनाती है और रात में बची हुई कसर तुम पूरी कर देते हो। और गुस्से से अपने कमरे में चले जाती है और सुमित निराश होकर बैठ जाता है। तो उसकी माँ उसके पास बैठकर उसे समझाती है, देख बेटा, सबके लाइफ में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होती है, भगवान ने तुझे सब कुछ दिया, बस एक गलत बीवी दे दी, जाने दे, तू ही उसे समझ ले और जाके उसे सॉरी बोल और आराम कर। फिर सुमित अपनी माँ की बात मानकर नीलू के कमरे में जाता है और नीलू से कहता है, नीलू मैं गुस्से में था, तुम्हारा फोन नहीं लग रहा था तो मुझे चिंता होने लगी और माँ भी बहुत चिंता कर रही थी। मेरी माँ की जुबान थोड़ी कड़वी है पर वो हम सबसे बहुत प्यार करती है। मेरे पापा भी मेरी माँ की कड़वी जुबान को लेकर बहुत सदमे में रहते थे और उन्हें झेलते रहते थे।
उनके बाद हमने भी हमारी माँ की कड़वी बातें बहुत झेली, अब तुम्हें भी थोड़ी झेलनी होगी। ये सुनकर नीलू कहती है, बस करो ये प्रवचन, अगर खत्म हो गया होगा तो मुझे बताओ, मैं सो जाती हूँ। ये सुनकर सुमित और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और कहता है, मेरी बातें तुम्हें प्रवचन लग रही है क्या? तुम साली हो ही एक नंबर की बेकार औरत, तुमसे शादी करके मैंने अपनी जिंदगी नर्क बना ली। और अपने आप को कोसता है कि हे भगवान मैं क्या करूं, कैसे इस औरत से अपना पीछा छुड़ाऊं। फिर दूसरे दिन सुबह सुमित ऑफिस में काम कर रहा होता है और उसका दोस्त राहुल भी काम कर रहा होता है। और कहानी का ट्विस्ट ये होता है कि राहुल ही सुमित की बीवी का बॉयफ्रेंड होता है, पर राहुल को ये पता नहीं होता कि नीलू सुमित की बीवी है। उसी वक्त नीलू का कॉल राहुल को आता है और वो राहुल को कल की सारी बातें बताती है कि उसके पति के साथ में उसके झगड़े क्या-क्या हुए और क्या-क्या उसके पति ने उससे कहा। ये सुनकर राहुल नीलू से कहता है कि अपने पति को समझा दे कि ये मेरी लाइफ है, मुझे जैसा जीना है वैसे जीऊंगी। और कहता है अभी मैं थोड़ा बिजी हूँ, थोड़ी देर के बाद फ्री होके तुम्हें कॉल करता हूँ। राहुल की बातें सुनकर सुमित उससे कहता है, भाई तू काम भी करेगा या ऐसे ही लड़कियों के पीछे समय बर्बाद करते रहेगा? तो राहुल कहता है, अरे भाई जबरदस्त माल हाथ लगा है, रबड़ी मलाई की तरह है, ऐसे मजे देती है कि तन बदन में आग लग जाती है। तो सुमित कहता है, पर तू तो कह रहा था कि वो शादीशुदा है। तो राहुल कहता है, हाँ भाई, अगर वो शादीशुदा होकर देने के लिए तैयार है तो मैं क्यों पीछे हटूं? तू थोड़े देर के लिए मेरा काम संभाल, मैं उससे बात करता हूँ और उसे पटाता हूँ कि दो तीन दिन के लिए होटल में जाते हैं और फिर उसे होटल में ले जाकर मस्त पैकी रगड़ता हूँ। फिर राहुल बाहर जाकर नीलू को कॉल करता है और नीलू उसके साथ गंदी बातें करना शुरू कर देती है। नीलू के कमरे के बाहर नीलू की सास नीलू की सब कुछ बातें सुन रही होती है। नीलू राहुल से कहती है, हम दोनों होटल में बहुत रोमांस करेंगे, मैं तुम्हारे शर्ट के बटन खोलूंगी, तुम्हारी बनियान फाड़ दूंगी, तुम्हारे हथियार को चबाऊंगी, बहुत सारी गंदे बातें करती है। उसकी बातें सुनकर राहुल के सामान में हलचल होती है और वो टॉयलेट में जाकर रिलीज करने की कोशिश करता है और नीलू भी अपने बेड पर लेटकर सिसकियां भर रही होती है, आ ऊ की आवाजें निकालती है और उसकी सास सुन रही होती है। उसके सास से रहा नहीं जाता और वो नीलू के कमरे को जोर जोर से खटखटाती है। नीलू डर के मारे बाहर आ जाती है तो उसकी सास कहती है कि किसके साथ मुंह काला कर रही थी तू, कौन है अंदर, मुझे देखने दे। तो नीलू कहती है, अंदर कोई नहीं है, मैं कार्टून देख रही थी। उसकी सास कहती है, मैं चूतिया नहीं हूँ कि मुझे समझ नहीं आता कि कार्टून की आवाज़ और तेरी आवाज़ में क्या अंतर है, रुक आने दे मेरे बेटे को, उसे सब कुछ तेरे काले कांड के बारे में बताती हूँ। ये सुनकर नीलू अपने कमरे का दरवाजा बंद कर देती है और कमरे के अंदर चली जाती है और इसी के साथ एपिसोड वन खत्म हो जाता है। दोस्तों, अगर आपको नेक्स्ट एपिसोड में क्या होता है ये जानना है तो comment करके बताइए, हम अगला एपिसोड आपके लिए बनाएंगे। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाले स्टोरीज आपसे मिस ना हो।